दोस्तों, अगर आपको कोई भी ऐसी औरत पसंद होगी जिस औरत की उम्र ना तीस साल से ऊपर है, मतलब पैंतीस, चालीस, पैंतालीस, पचास, पचपन एक्सेट्रा एक्सेट्रा, मतलब वो औरत ना एक बड़ी उम्र की औरत है और आपको ना वो औरत ना ज़्यादा पसंद है और आपको ऐसा लगता है कि मुझे ना उस औरत को कैसे भी करके पटाना है, पर आपको ना समझ में नहीं आ रहा है कि मैं उसको पटाने के लिए क्या करूँ। तो दोस्तों घबराओ मत, आज इस वीडियो में ना मैं आपको सिर्फ दो काम बताने वाला हूँ। क्या बोला मैंने? मैं आज इस वीडियो में ना सिर्फ आपको दो काम बताने वाला हूँ जो दोस्तों अगर आप सच्चे दिल से दोस्तों करते हो ना तो मैं आपको गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि वो जो बड़ी उम्र की औरत है ना दोस्तों, जिसकी उम्र तीस साल से ऊपर है, तो वो औरत ना दोस्तों यूं यूं चुटकियों में आपसे पड़ जाएंगी। क्या बोला मैंने? वो औरत ना यूं यूं चुटकियों में आपसे पड़ जाएंगी। इसकी दोस्तों गारंटी दोस्तों मैं अभी यहाँ पर आपको दे सकता हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक पूरा देखें, क्योंकि अगर आपने आधा अधूरा वीडियो देखा ना तो आपको कुछ भी समझ नहीं आने वाला। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। तो दोस्तों देखो, अगर आपको किसी भी बड़ी उम्र की औरत को पटाना होगा ना, मतलब जिस औरत की उम्र तीस साल से ऊपर है, तो सबसे पहला जो आपको काम करना पड़ेगा और दोस्तों कौन सा है कि उस औरत की ना ज़रूरत को समझो और उसकी ज़रूरत को समझने के बाद ना उसकी ज़रूरत को पूरा करने की कोशिश करो। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरा पर्सनल अनुभव मुझे ऐसा कहता है कि जो बड़ी उम्र की दोस्तों जो औरतें होती है ना, वो ज़्यादातर उन्हीं पुरुषों से सेट होती है जो पुरुष उनकी ज़रूरत को पूरा करते हैं। मतलब फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी भी औरत को ना अपने ज़िंदगी में प्यार नहीं मिलता, वो ना अकेला अकेला महसूस करती है, तो अगर कोई भी पुरुष आकर उसके साथ ज़्यादा रहता है, उसको ज़्यादा अपना समय देता है, उसको अकेलापन महसूस नहीं होने देता है, तो दोस्तों वो औरत ना उस पुरुष से पटती है। या फिर उस औरत को ना अपने ज़िंदगी में ना पैसों का सुख बिल्कुल भी नहीं मिलता, मतलब उसकी जो इच्छाएं हैं, उसकी जो अपेक्षाएं हैं, मतलब वो पूरी नहीं होती। मतलब उसका जो पति है ना वो एकदम गरीब है, उसका पति ना उसको पैसा ज़्यादा नहीं देता। तो अगर उसको कोई भी ऐसा पुरुष मिलता है ना जो उसकी इच्छाएं पूरी कर देता है, जो उसकी अपेक्षाओं को पूरी कर देता है, जो उसकी इच्छाएं अधूरी है, तो दोस्तों वो औरत ना दोस्तों ऐसे पुरुष से पड़ जाती है। या फिर दोस्तों अगर किसी भी औरत को ना बिस्तर के ऊपर संतुष्टि बिल्कुल भी नहीं मिलती, क्या बोला मैंने, अगर किसी भी औरत को ना बिस्तर के ऊपर संतुष्टि बिल्कुल भी नहीं मिलती। तो ऐसे कंडीशन में अगर कोई पुरुष आकर उसको बिस्तर के ऊपर संतुष्टि देता है, तब भी दोस्तों वो, वो औरत ना दोस्तों उस पुरुष से सेट होती है। मतलब दोस्तों मेरा बताने का मतलब ऐसा है कि आपको ना दोस्तों उस औरत की ना ज़रूरत को समझना पड़ेगा और उसकी ज़रूरत को पूरा करना पड़ेगा। और दोस्तों अगर आपने ऐसा किया ना तो मैं आपको गारंटी लेकर बोल सकता हूँ, मतलब मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ कि दोस्तों वो औरत ना दोस्तों आपसे एक झटके में पड़ जाएंगी। क्या बोला मैंने? वो औरत ना दोस्तों आपसे एक झटके में पड़ जाएंगी। इसकी दोस्तों गारंटी दोस्तों मैं अभी यहाँ पर आपको दे सकता हूँ, क्योंकि दोस्तों यह मेरा पर्सनल अनुभव है। और उसके बाद दोस्तों जो दूसरे प्रकार का काम है और दोस्तों कौन सा है कि दोस्तों जो बड़ी उम्र की दोस्तों जो औरतें होती है ना, उनका पति उनकी ज़्यादा तारीफ बिल्कुल भी नहीं करता। क्या बोला मैंने? जो बड़ी उम्र की दोस्तों जो औरतें होती है ना, उनका पति उनकी ज़्यादातर तारीफ बिल्कुल भी नहीं करता। तो अगर ऐसे सिचुएशन में अगर आप उन औरतों की तारीफ करते हो, मतलब फॉर एग्जाम्पल आप ना दिल से बहुत ज़्यादा अच्छी हो, आप ना ज़्यादा अच्छा खाना बनाती हो, आप ना ऐसी हो वैसी हो, मतलब आप ना अगर उनकी तारीफ करते हो और आप ना दोस्तों उनकी बाजू लेकर बोलते हो, मतलब अगर वो औरत ना आपको कोई भी बात बता रही है और वो औरत ना भले गलत है, तब भी दोस्तों आप ना उसकी बाजू लेकर बोलते हो कि हाँ हाँ आप जो बोल रही हो ना वो एकदम सही है, मतलब आपके जगह कोई भी होता ना तो वो भी वही करता जो आप कर रही हो। मतलब अगर आप मतलब उस औरत की बाजू लेकर बोलते हो, उसको ऐसा दिखाते हो कि आप ना एकदम सही हो और मैं आपके साइड से हूँ, तब भी दोस्तों वो औरत ना दोस्तों आपसे दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रेस हो सकती है। और उस औरत को ऐसा लग सकता है कि ये जो पुरुष है ना ये मतलब मेरा है और ये पुरुष ना मेरी बाजू लेकर बोलता है। और ऐसा होने से ना दोस्तों वो औरत ना आपसे जल्दी से जल्दी सेट हो सकती है। और दोस्तों ये भी बात दोस्तों मैं मेरे पर्सनल अनुभव से आप सभी को बता रहा हूँ, तो इसको आप दोस्तों ध्यान में रखें। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट होगा, कोई क्वेश्चन होगा तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ना मुझसे बिंदास पूछ सकते हो, मैं आपके मतलब क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दूंगा। तो फिलहाल दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। खुश रहिए और हैप्पी रहिए। Love you so much all of you.